स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती बहुत महत्वपूर्ण अपडेट है आप लोगों के लिए। सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई को लेकर बहुत ज़्यादा हो हल्ला मचा हुआ है और अभ्यर्थी अपने आप में जो चयनित हैं या जो पास अभ्यर्थी हैं जिनका चयन सुनिश्चित है सेकंड काउंसलिंग या जो भी जहाँ तक भी, वो कहीं ना कहीं इन सभी चीज़ों में वो परेशान हैं, व्यथित हैं। तो कहीं ना कहीं कमेंट आपके लगातार आ रहे थे और अभी से कुछ मिनटों पहले मैंने कम्युनिटी में पोस्ट भी किया था और उसके पहले भी दोपहर में भी मैंने कई घंटों पहले पोस्ट किया था कि 19 को संभावित है सुनवाई, लेकिन आप लोग ये मानकर हाथ पर हाथ बैठेंगे तो वो सही नहीं है। फिर आप खुद को गवाही ये देंगे कि आपने इस भर्ती के लिए किया क्या है। मेहनत बहुत की है निसंदेह, तभी आप लिस्ट में जगह बना पाए हैं, तभी आप पास हो पाए हैं, ठीक है ना। लेकिन उसके अलावा आपकी एकजुटता बहुत ज़्यादा मायने रखती है इन सभी चीज़ों में। जितने लोग हैं सब अपने अपने आ, कह सकते हैं कि कर्तव्यों का निर्धारण, अपने राइट्स का निर्धारण और अपने हक के लिए वो चाहे कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, हर जगह वो तत्काल रूप से खड़े हैं। मीडिया में हो, चाहे अपनी एकजुटता दिखाते हुए भर्ती को रद्द कराने की बात हो, सभी एकजुट हैं। सिर्फ और सिर्फ एकजुटता की कमी, सिर्फ और सिर्फ कह सकते हैं ना कि अपने हक को ना जानना, अपने राइट्स को ना जानना, अपने अधिकारों को ना जानना, सिर्फ और सिर्फ चयनित अभ्यर्थियों के लिए सबसे बड़ी प्रताड़ना का विषय बना हुआ है। सुप्रीम कोर्ट SCERT अपडेट में ये निकल कर आई है, जो लीगल टीम ने अपडेट दी वो मैंने कम्युनिटी में पोस्ट कर दी है और मैक्सिमम लोगों तक कम्युनिटी रीच नहीं कर पाती, बहुत ज़्यादा हज़ार पाँच सौ तक पहुँच पाती है, तो इसलिए वीडियो बनाना अति आवश्यक हो जाता है और निसंदेह कुछ मुद्दे रहते हैं तो वीडियो बनाना आवश्यक ही हो जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट की जो अपडेट आ रही है वो ये निकल कर आ रही है SCERT में आपके लीगल टीम लगातार सरकार पर, मैं ये बार बार बात बोलता आया हूँ कि आपका जो भी काम हो निसंदेह आप सभी बहुत एकजुट हो लीगल टीम के लोग, लेकिन जो भी तालमेल हो वो सरकार के साथ आपको बैठाना है, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया को जो भी ढंग देना है, आगे लेके चलना है, वो सरकार लेके जाएगी। सरकार की क्या रणनीति है और आपकी क्या रणनीति है, दोनों तालमेल बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। आप कुछ रणनीति तय करेंगे और सरकार कुछ और तय करेगी, तो आप बीच में बाधा तो नहीं बन रहे हैं। इस सभी बातों पर मैं कई बार चर्चा करता आया हूँ और पुनः बोल रहा हूँ कि अपनी एकजुटता सरकार के साथ तालमेल बैठाने में लगाइए। दूसरी महत्वपूर्ण बात, तो SCERT से ये अपडेट है कि 19 तारीख को संभावित केस लग सकता है, लेकिन सप्लीमेंट्री लिस्ट अभी तक नहीं आई 19 की, और उम्मीद यही करेंगे कि सप्लीमेंट्री लिस्ट में केस अपना मेंशन हो जाए, अर्जेंसी फाइल करके चाहे जिस प्रकार से भी। दूसरी महत्वपूर्ण बात है, कि जो मैं बार बार बोलता हूँ और आज मॉर्निंग में भी वीडियो में मैंने वो बात बोली है कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा हुआ है, इसीलिए बीएड को घेरा गया था। देखिए एक बात एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लीजिएगा, सिंगल बेंच से अगर मैं बात करूँ आपके लखनऊ खंडपीठ के, तो वहाँ पर तो गुमराह किया गया बहुत अच्छे से। डबल बेंच में जब अच्छे से पैरवी सरकार ने भी की, एजी भी गए और पक्ष विशेष से लीगल टीम के अधिवक्ताओं ने बहुत अच्छे से पक्ष रखे, चाहे बीएड के हों चाहे बीडीसी के हों, तो वहाँ पर खटिया खड़ी हो गई थी विपक्ष। एकदम स्पष्ट बात बोल रहा हूँ, बुरा लग सकता है, बुरा लगेगा भी लोगों को, बुरा लगना भी चाहिए, ठीक है, जो सही बात है वो सही बात है, क्योंकि लोग ऑडियो वायरल कर देते हैं, पोस्ट वायरल कर देते हैं, तो मानसिक वो प्रताड़ित करते हैं किसको, जो चयनित लोग हैं, जो उम्मीद पाले हुए हैं लगभग दो सालों से, जिनके घर वाले उम्मीद पाले हुए हैं, जिनके रिश्तेदार उम्मीद पाले हुए हैं कि चलो उसकी परिस्थिति को वो अपने कंधों पर उठा लेगा या उठा लेगी, अब वो इस लायक हो चुके हैं, चयनित हो चुके हैं। लेकिन आप पोस्ट और ऑडियो वायरल कर करके मानसिक प्रताड़ित करते रहोगे और हम लोग शांत होकर बैठेंगे, ऐसा तो नहीं होगा ना। हम भी तो कुछ लॉजिकल बात करेंगे, हम आपकी तरफ फर्जी बातें करके लोगों को मानसिक प्रताड़ित नहीं करते हैं। जिनको फैक्ट समझ में आता है आए, नहीं समझ में आता है कमेंट करके निकल जाए। दूसरी महत्वपूर्ण बात, मैंने यही बात बोली थी, फिर डबल बेंच में इन लोग का हालत ख़राब था, तो इनके पास दो ही मुद्दा आता है, एक बीएड को बाहर करो, फिर दया याचिका, इसके अलावा कोई मुद्दा ही नहीं है, बेसलेस हैं ये सभी लोग, ठीक है। अब यहाँ पर शिक्षा मित्रों के द्वारा जो रीज़न लगाया गया, क्योंकि सर मैं बोला ना मॉर्निंग में भी मैंने बोला, और जब ये बहुत अच्छे से मैंने विश्लेषण भी किया था कोर्ट के, अ, सरकार ने जो अपील दायर की है मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन को, इतना मजबूत वो लगाया है सरकार, सरकार ने मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन, जिसका कोई भी काट नहीं है किसी के पास। तो क्या होगा, कोई मुद्दा नहीं बचा है, तो भर्ती को तत्काल प्रभाव से रोकने के लिए अपील की गई है और बेहद बचकानी अपील है, उसमें प्रूफ और साक्ष्य दिए गए हैं न्यूज़पेपर से उठाकर कि भर्ती प्रक्रिया पर जांच चल रही है। <laughs> मतलब एक बचकाना सी बात लगती है, भर्ती प्रक्रिया पे जांच चल रही है इसलिए भर्ती प्रक्रिया पर स्टे दे दिया जाए, जो होगा हम जुलाई में समझेंगे, ऐसे थोड़ी ना हो जाता है कुछ सारी चीज़ें। दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, ये उनके द्वारा विपक्षियों के द्वारा दाखिल जो है यहाँ पर, उसमें देखिए जो यहाँ पर इंसर्ट की गई है सबसे इम्पोर्टेंट है, here seeking prayed to this court, बहुत ज़्यादा इच्छुक हैं यहाँ पर, और कोर्ट के सामने हम एक प्रे करते हैं कि stay in in the instant selection, जो तत्काल प्रभाव से इस भर्ती प्रक्रिया पर स्थगनादेश आप दे दें। There after decided या रिजॉल्व, फिर उसके बाद निर्णय होगा, हम इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे all the issue so that neither effect adversely nor create third party litigation litigation as the present petition fixed for initial final hearing. Present जो पिटीशन है फाइनल हियरिंग के लिए है, तो हम बाद में सॉर्ट आउट करेंगे सारा मामला। और फाइनल हियरिंग जो 14 जुलाई को, meanwhile investigation will also conclude. True translated copy of the newspaper article along with the original newspaper cutting is ठीक है, जो भी है यहाँ पर कि भैया तत्काल प्रभाव से रोक लिया जाए, क्योंकि इसकी फाइनल हियरिंग 14 जुलाई को, भैया तुम्हारे कहने से रोक थोड़ी ना लिया जाएगा। ऐसे तो फाइनल हियरिंग 14 जुलाई को थी, तुमने मेंशन कराकर 9 जून को भी सुनवाई कर ली, तो तुम कुछ भी कर लोगे। और सरकार जो सही तरीके से चल रही है, अभ्यर्थी जो सही तरीके से चल रहे हैं, वो सही तरीके के लिए डेट नहीं मेंशन करवा सकते हैं, तो ये थोड़ी सी नादानी है। हालाँकि सरकार इन सारी चीज़ों पर बहुत ज़्यादा प्रतिबद्ध है और सुनवाई 19 को होगी नहीं होगी वो आज शाम तक या कल सुबह मॉर्निंग तक सारी चीज़ें क्लेरिफाई हो जाएंगी संभवतः। लेकिन ये सारी चीज़ें क्रियाकलाप कहीं ना कहीं थोड़ी सी मानसिक प्रताड़ना देती हैं और लॉजिकल समझा जाए तो थोड़ा सा बचकाना ही है। मैं ये बार बार बोलता हूँ कि इन पर फैक्ट नहीं है। बीएड मुद्दा उठेगा, जब भी बीएड मुद्दा उठेगा समझ जाइए कि विपक्षी पूरी तरीके से धराशायी हैं। मैं एक ही बात एकदम स्पष्ट तरीके से बोलूँगा कि जब मुद्दा नहीं है आपके पास, और एकदम स्पष्ट तरीके से सुन लीजिए सभी लोग, कि जब हम अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हैं उस समय हमारा विवेक हमारे साथ नहीं रहता है, एकदम स्पष्ट है। जब नाश मनुज पर छाता है तो पहले क्या हो जाता है, पहले विवेक मर जाता है, और वही हाल है, ठीक है ना। बाकी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत लंबा इसमें डिस्कशन नहीं करना है। सभी चयनित मैं पुनः बोल दूं, एक साथ रहिएगा, सड़सठ आठ सड़सठ जितने अभ्यर्थी हैं, क्योंकि मैं यही देख रहा हूँ, बस यहाँ पे एकजुटता की कमी है। सब लोग बोल रहे हैं हम एकजुट हैं, लेकिन क्या करें। आप सभी अपने हिसाब से ग्रुपिंग करिए ना, अपने हिसाब से ट्विटर के माध्यम से। मैं कितनी बार इस चीज़ को बोलूँ, लीगल टीम को ये बात बात बोलिए कि आप कोई भी सक्षम हों, जिस प्रकार से सक्षम हैं, हम पूरी तरीके से सहयोग करने के लिए आतुर हैं। आप बस एक बार बताइए तो किस प्रकार से, ये आपके अंदर ये भावना होनी चाहिए अपने लिए, और दूसरे के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। लीगल टीम के जो लोग हैं वो अपनी नौकरी बचाने के लिए हर जगह दौड़ रहे हैं, ठीक है। तो आपकी भी तो नौकरी उनके साथ लगी हुई है, तो आपका सहयोग कहाँ जाएगा? आपको भी तो सहयोग करना है। आप उनसे मिलिए डायरेक्टली। आप सोशल मीडिया के ज़माने में किसी को जब हाथ पैर नहीं चलाना है तो जो ये बनाना है सोशल मीडिया का इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है आप लोगों के लिए अपनी बात रखने का, उसका सदुपयोग करिए। दिन भर व्हाट्सएप फेसबुक पर ट्रोलिंग करना, सर्फिंग करना, वो ठीक है, आप अपने हिसाब से अपना आप लोगों का इंटरेस्ट है वो करेगा, मीनवाइल वो सारी चीज़ें करता रहेगा। लेकिन तत्काल प्रभाव से, मैंने ये मॉर्निंग में वो बोला था कि तत्काल प्रभाव से समय बिल्कुल भी नहीं है शेष।
ठीक है ना। बाकी आप निश्चिंत रहिएगा, निसंदेह परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। सत्य प्रताड़ना का शिकार होता आया है, होता रहेगा, लेकिन विजयश्री मिलती है सत्य को ही, तो परेशान नहीं होना है। झूठ झपेट की राजनीति लास्ट में देखिएगा, सारी चीज़ें जब होंगी तो ये भी आपको मिलेगा लास्ट में सुप्रीम कोर्ट में, ये भी देख लीजिएगा कि दया याचिका वाली बात की जाएगी। एक बात एकदम निस्संदेह, एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लीजिएगा, क्योंकि मुद्दाहीन लोग बहुत ज़्यादा होंगे, मानसिक प्रताड़ित करेंगे, समय वेस्ट करेंगे, जो अभी तक करते आए हैं दो सालों के लगभग का, और वही होता आया है, लास्ट में यही होगा। बस आप लोग एकजुट रहिए। और एकदम स्पष्ट बात मैं बोल दूं यहाँ पर आखिरी में कि कई लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप कैसे बोल सकते हैं कि जिनका चयन नहीं हुआ है या जो है वो योग्य नहीं। मैं तो बोलता ही नहीं हूँ भैया, मैं क्यों बोलूँगा कोई अयोग्य है कोई योग्य है। सरकार ने मानक तय किया है, उस मानक पर आप खरे उतर रहे हैं तो आप इस भर्ती के लिए योग्य हैं। मैं किसी को भविष्य की वाणी नहीं करता किसी के ऊपर। बाकी हर एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति विशेष में वो काबिलियत है कि अपने तय लक्ष्य को वो प्राप्त कर सकता है। किसी के अंदर कोई भी कैपेबिलिटी, काबिलियत की कमी किसी के अंदर नहीं है। बाकी आपके सोच के ऊपर वो चीज़ डिपेंड करती है कि आप उसको निकाल पाते हैं अपनी काबिलियत या उसको उसी में दबाकर दूसरे की कई बातों पर आप आगे निकल जाते हैं। ये आपको सोचना है। बाकी एकजुट रहिए और अपने लिए आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।